हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। तो दोस्तों, जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अगेन TATA MOTOR SHARE के बारे में। तो TATA MOTOR SHARE के बारे में जैसे कल भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, कल भी एक अच्छी न्यूज़ हमें सामने देखने को मिली थी। तो आज फिर एक TATA MOTOR SHARE के बारे में अच्छी न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है। उससे पहले न्यूज़ से आज की परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो आज TATA MOTOR में 6.77% की गिरावट हमें देखने को मिली है। आज तो आप सभी को पता है कि इंडियन Stock Market में लगभग 3% की गिरावट के साथ कारोबार हुआ। इंडिया ही नहीं, पूरी दुनिया के बाज़ार में आज प्रेशर देखने को मिला है। इसका कल ही मैंने सुबह की वीडियो में अपडेट में आपको बताया था कि इसका एक वजह है कोरोना का नया वेरिएंट साउथ अफ्रीका में मिलना। तो चलो दोस्तों, ये चीज़ें तो अप एंड डाउन्स तो मार्केट में चलते रहते हैं, ये तो मार्केट का पार्ट है। अभी हम आ जाते हैं TATA MOTOR की अच्छी न्यूज़ के बारे में। तो दोस्तों, न्यूज़ ये है कि India's Tata in talks to set up three million three hundred million dollar semiconductor assembly unit. जैसे दोस्तों आप सभी को पता है कि पिछले दो क्वार्टर से चिप शॉर्टेजेस का जो इशू है वो TATA MOTOR में देखने को मिल रहा है। TATA MOTOR ही नहीं, जितनी भी ऑटो कंपनीज हैं उनमें चिप शॉर्टेजेस का इशू सामने आ रहा है। बट आपको याद होगा कि पिछले क्वार्टर में टाटा की जो मैनेजमेंट है उसने सीधे आके कमेंट्री दी थी कि अगले एक से दो जो क्वार्टर्स हैं उन उनमें उनकी परफॉर्मेंस डाउन आएगी, क्योंकि चिप शॉर्टेजेस के इशू की वजह से वो सप्लाई प्रॉपर दे नहीं पा रहे हैं। तो दोस्तों, उस वजह से जो कंपनी की मैनेजमेंट है उसने पहले भी ये हिंट दिया था कि वो अपनी सेमीकंडक्टर असेंबली यूनिट लगा सकते हैं। बट अभी सोर्सेज के थ्रू हमें ये न्यूज़ देखने को मिल रही है कि टाटा जो है वो इस असेंबली यूनिट को सेट करने की तरफ आगे बढ़ रहा है और उसकी दो तीन स्टेट्स के साथ बातचीत हुई है। ये न्यूज़ ऑफिशियल टाटा की तरफ से नहीं है, बट सोर्सेज के थ्रू ये न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है। तो आइए न्यूज़ क्या है वो पूरा आर्टिकल पढ़ लेते हैं। India's Tata group in talk with three states to invest up to 300 million dollar to set up a semiconductor assembly and test unit, two sources familiar with the matter said as part of conglomerate push into high tech manufacturing. Means तीन स्टेट्स के साथ टाटा ग्रुप की बातचीत चल रही है। तो वो स्टेट्स कौन से उनसे हैं? Tata is in talking to southern states of Tamil Nadu, Karnataka, Telangana. तो मीन्स तीन स्टेट्स के साथ अभी तमिलनाडु, कर्नाटका और तेलंगाना के साथ इस असेंबली यूनिट को सेटअप करने की TATA MOTOR की जो बात है वो चल रही है। आगे देख लेते हैं। Tata have previously said it would likely enter the semiconductor business. This is the first time news about the group's foray into the sector and its scale has been reported. तो जैसे मैंने आपको बताया कि पहले से ही ये बात चल रही है, बट अभी सोर्सेज के थ्रू ये फर्स्ट न्यूज़ हमें देखने को मिल रही है कि टाटा जो है वो सेमीकंडक्टर यूनिट में असेंबली में अपनी एंट्री कर सकता है। Tata has looked at some potential location for the factory, one of the sources said, adding a venue was likely to finalized by the next month. Means अगले एक से दो मंथ में ये चीज़ फाइनलाइज हो सकती है कि टाटा अपनी यूनिट कहाँ लगाएगा। मीन्स टाटा इस चीज़ को लेकर काफ़ी सीरियस है और जल्दी ही इसके बारे में एक बड़ा अपडेट हमें देखने को मिल सकता है। आगे देख लेते हैं। While Tata are very strong on the software side of things, जैसे आप सभी को पता है सॉफ्टवेयर साइड, सॉफ्टवेयर की फील्ड में टाटा की कितनी सारी कंपनीज हैं। टाटा एलेक्सी लगा लो आप, टाटा टीसीएस लगा लो, तो उसमें टाटा को कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। Hardware is something they want to add to to their portfolio. Hardware में भी उनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। और अगर सेमीकंडक्टर यूनिट की बात करें तो मीन्स इसमें लगभग बाईस सौ तेईस सौ करोड़ रुपए की ये यूनिट इस पर खर्च आएगा, तो उसमें भी मेरे हिसाब से टाटा को कोई ज़्यादा दिक्कत आने वाली नहीं है। तो ये एक बड़ी अच्छी और गुड न्यूज़ TATA MOTOR SHARE के बारे में आज हमें आई है। अगर TATA MOTOR जल्दी ही इस अपनी यूनिट को लगा लेता है तो इन फ्यूचर उसको बहुत अच्छा बेनिफिट हो सकता है। आगे कभी भी उसको चिप शॉर्टेजेस इशू का सामना नहीं करना पड़ेगा और कंपनी का जो लगातार रिवेन्यू और ग्रोथ है वो बढ़ने की संभावना हमें देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आज ये एक अच्छी और गुड न्यूज़ हम मुझे आपको देनी थी, जो इस वीडियो में मैंने आपको बताया। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.